नमस्कार, मेरे YouTube channel core Gyan में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जो एसएससी कंबाइंड है, combined graduate level SSC CGL का जो एग्ज़ाम होने वाला है, इसके लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, क्या Age क्राइटेरिया है, सारे डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले मैं बता दूं आपको, जो एप्लीकेशन जो डेट है वो 24 जून 2024 से स्टार्ट हो चुका है और जो आप अप्लाई का जो डेट है, लास्ट डेट आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं, चौबीस सात दो हज़ार चौबीस, मतलब टोटल एक महीने तक का डेट है जिसमें आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें जो ऑनलाइन पेमेंट का है, वो पेमेंट ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं या ऑनलाइन कैसे करना है, तो ऑनलाइन के लिए आपको डेबिट कार्ड, यूपीआई और credit card, online net banking का आप यूज कर सकते हैं ऑप्शन। उसके अलावा मैं आपको बात करूँगा जो पच्चीस सात दो हज़ार चौबीस तक का है जो डेट आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, मतलब एक दिन बाद तक का डेट है। करेक्शन डेट है वो दस ग्यारह दो डे दिन रखा गया है अगस्त में, दो दिन तक आप अपने डॉक्यूमेंट में सुधार करवा सकते हैं। इसके अलावा जो एग्ज़ाम का जो डेट है या इस साल के 2024 में सितंबर या अक्टूबर के मंथ में टायर वन जो होता है फर्स्ट एग्ज़ाम होगा वो हो जाएगा। उसके बाद एग्ज़ाम जो टू होता है, फर्स्ट में यदि आप क्वालिफाई करते हैं तो सेकेंड में आपको ये एग्ज़ाम दिसंबर में देना होगा। या जो एडमिट कार्ड की बात करें वो फ्रेंड एडमिट कार्ड आपको इस डेट में मिल जाता है। कोई भी जब जैसे कि एग्ज़ाम होता है तो उसको एक वीक पहले आपको बेसिकली मिल जाता है। अब हम बात करते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरे में जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे देख सकते हैं, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज़ का एप्लीकेशन फ़ीस रखा गया है। S T S C P H candidate के लिए जीरो रुपीज़ है, नील, आपको यहाँ पेमेंट नहीं देने की क्राइटेरिया है। इसके अलावा जो जीरो पेमेंट वो फीमेल कैटेगरी को भी रखा गया है। करेक्शन फ़ीस है जो वन टाइम है, जो फर्स्ट टाइम जब आप देंगे तो दो सौ रुपये, यदि सेकेंड टाइम करेक्शन करना है, फिर से करेक्शन करवाना है तो आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये का जो पेमेंट देना पड़ेगा इसमें। आ, उसके बाद बात करते हैं कि जो pay the examination fees through debit card online, जैसा कि मैंने बताया था उसके थ्रू आप कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं Age, जो मिनिमम Age है वो 18 साल तक, जो जिनकी जो मिनिमम है 18 साल से लेकर के आप मैक्सिमम Age है जो 27 से 32 साल तक पोस्ट वाइज है ये, जैसे जैसा डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है उस उस पोस्ट के लिए अलग अलग रखा है, लेकिन मैक्सिमम माने तो वो बत्तीस साल थर्टी टू ईयर्स तक कर रखा गया है। Age रिलैक्सेशन जो होती है क्राइटेरिया जो कैटेगरी जिस पे मिलता है उसके अलावा आपको यहाँ पे मिल सकता है। अब हम बात करें जो पोस्ट था वो अलग अलग क्राइटेरिया पे कैटेगरी पे है। फर्स्ट पोस्ट है जो जूनियर स्टैटिकल जो है ऑफिसर होते हैं उनके लिए, उनके Qualification की बात करें तो bachelor degree in any streams, मतलब आपको बैचलर डिग्री ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। इसके अलावा जो टेन प्लस टू है इंटर लेवल का जो एग्ज़ाम होता है उसमें मैथमेटिक्स होना ज़रूरी है और उसमें भी आपको साठ परसेंट मतलब साठ मार्क्स होना चाहिए, सिक्सटी मार्क्स होना चाहिए।
यदि ये आप बैचलर डिग्री नहीं तो bachelor degree in any stream with statistics, मतलब आपका बैचलर डिग्री आपने जब किया है तो स्टैटिस्टिक्स जो है वो आपका एक सब्जेक्ट में होना ज़रूरी है। यदि आप स्टैटिस्टिकल इंटरव्यू जो इन्वेस्टिगेटर जो है जो ग्रेड टू के लिए है उसमें अप्लाई करते हैं तो bachelor degree in any streams, but आपको स्टैटिस्टिक्स का जो वन ऑफ द सब्जेक्ट होना चाहिए डिग्री के, आपके जब डिग्री कर रहे होंगे कॉलेज बैचलर में तो उसमें आपका ये कम से कम ये सब्जेक्ट होना चाहिए। अब जो तीसरे पोस्ट की बात करें जो research assistant in national human rights है, जो कमीशन बोलते हैं एनएचआरसी, इसमें भी आपका जो है बैचलर डिग्री ही सिर्फ होना चाहिए। इसमें कोई पर्टिकुलर कोई सब्जेक्ट नहीं मांगा गया है कि आपको इस सब्जेक्ट में इतना परसेंटेज चाहिए। ऑल अदर पोस्ट है जो भी इसके अलावा जो और पोस्ट हैं उसमें बैचलर डिग्री ही सिर्फ चाहिए, जो पासिंग होना चाहिए, आप पास्ट हो। मतलब उसके अलावा जब फिफ्थ पोस्ट पे बात करें असिस्टेंट सेक्शनल जो सेक्शन ऑफिसर होते हैं एसओ जिसे बोलते हैं, उसमें डिपार्टमेंट अलग अलग है, जिसमें मैंने आपको बताया था सत्ताईस से लेकर के तीस बत्तीस साल तक का लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें यह बात करें सेंट्रल सेक्रेटरीट सर्विस जिसे बोलते हैं बीस से तीस साल के उम्र वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो में है जो अठारह से तीस साल वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जहाँ पे बीस से तीस साल के लोग अप्लाई कर सकते हैं इसमें। इसके अलावा ministry of external affair, F H E Q, ministry of electronics and information technology, इसमें 18 से 30, 20 से 30 इस तरह के लोग अप्लाई कर सकते हैं जिनकी उम्र इस क्राइटेरिया में आती है। अब हम बात करते हैं असिस्टेंट जो सेक्शनल ऑफिसर होते हैं एसओ जिसकी बात कर रहा था मैं, उनकी उम्र की बात करें 18 से 30 साल तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं। Inspector of income tax C B D T जिसे पोस्ट माना जाता है, इसमें 18 से 30 साल तक के लिए लोग अप्लाई कर सकते हैं। इंस्पेक्टर है जो सेंट्रल एक्सरसाइज में आते हैं वो सी बी आई सी में, उनके लिए 18 से 30 साल रखा गया है। इंस्पेक्शन जो है इंस्पेक्टर हैं, एग्जामिनर हैं, असिस्टेंट इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं या सब इंस्पेक्टर हैं, इनके लिए सेम 18 से 30 साल रखा गया है। बस जो सब इंस्पेक्टर हो गए, सब इंस्पेक्टर एस आई जिसे बोलते हैं, central bureau of investigation C B I के, उनकी उम्र 20 से 30 साल तक रखी गई, तो ये अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करें जो डिपार्टमेंट है इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए, यहाँ पे 18 से 30 साल सारे में रखा गया है, 18 से 30 साल। पोस्ट नेम की अलग बात करें जहाँ पे असिस्टेंट, असिस्टेंट जो सेक्शनल ऑफिसर है, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट है, रिसर्च असिस्टेंट है, इन सब के लिए ये जो है उम्र की सीमा जो 18 से 30 साल तक का ही रखा गया है। अब हम बात करते हैं जो सब इंस्पेक्टर की, यहाँ पे 18 से 30 साल, जो 32 साल की उम्र की मैं बात कर रहा था, जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर स्टैटिकल है, मतलब आपको एक जो डिग्री है, जब आपने डिग्री किया होगा उसमें एक आपके बैचलर में आपका एक स्टैटिक्स से रिलेटेड कोई सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। अब हम बात करें SSC CGL जो पे लेवल है यहाँ पे देख सकते हैं उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर के बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक आपको यहाँ पे पेमेंट मिल सकता है। पोस्ट नेम की बात करें ऑडिटर की रिपोर्ट में, ऑडिटर जो होंगे office under A S C and A G होता है, जिसमें अट्ठारह से सत्ताईस साल उम्र तक रखा गया है, मिनिस्ट्री में है या offices under G C G D A है। अब अकाउंटेंट की बात करें, जो अकाउंटेंट में है यहाँ पे अट्ठारह से सत्ताईस साल तक रखा गया है, इसलिए मैंने बताया था कि मिनिमम Age है अट्ठारह से सत्ताईस से बत्तीस तक, मैक्सिमम Age है सत्ताईस से बत्तीस साल तक, क्योंकि जो जो कुछ उम्र है जो यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह से तीस भी है, अठारह अट्ठारह से सत्ताईस भी है। अब हम बात करें अगले जो कलेक्टर जो होंगे वो उनके लिए अट्ठारह से सत्ताईस साल रखा गया है। अकाउंटेंट या जूनियर अकाउंटेंट है जो मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट में काम करेंगे उनकी उम्र अट्ठारह से सत्ताईस साल तक रखा गया है। सीजीएल पे लेवल जो फोर होते हैं, लेवल फोर के लिए होगा पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये तक उनको मिल सकता है पेमेंट। जहाँ पे पोस्टल असिस्टेंट जिन जो सीनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट होंगे या सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट होंगे, इनकी उम्र सीमा जो रखी गई है अट्ठारह से सत्ताईस साल तक रखी गई है। बात करें जो यहाँ पे अट्ठारह से सत्ताईस साल तक है, जो सब इंस्पेक्टर है, टैक्स असिस्टेंट है या सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट है, इन सब के लिए सेम उम्र रखा गया। अब बात है जो इम्पोर्टेंट है, जो कि अप्लाई कैसे करना है आपको ये अप्लाई करने के लिए H T T P S double dot double slash S S C C dot G O V dot in पर आप जाएंगे। जैसा जैसे ही विजिट करेंगे इस तरह का आपको पेज दिखेगा। यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई लिखा हुआ है। अप्लाई पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक विंडो ओपन होकर के आ जाता है। Combined graduate C G L examination two zero two four, apply पे क्लिक करें। जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह का विंडो ओपन होकर के आ जाता है, जिसमें आपसे पूछा जाता है जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, पासवर्ड जो आपने चूज़ किया है और जो कैप्चा यहाँ पे दिख रहा है वो करना है। यदि आपको लगता है कि आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको सिर्फ ये रजिस्टर नाउ जो ऑप्शन बना हुआ है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं इस तरह का ओपन हो जाता है, जहाँ पे आपके पास पूछा जाता है कि चार स्टेप्स हैं, जिसमें आपका पर्सनल डिटेल, पासवर्ड क्रिएट करने के लिए ऑप्शन, एडिशनल डिटेल जैसा कि नेशनलिटी, एड्रेस, एजुकेशन, इसके अलावा डिक्लेरेशन फॉर्म जो लास्ट में फिलअप किया जाता है। जैसे ही आप ये एग्री करते हैं कि सारी चीज़ शेयर कर सकते हैं तो आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते हैं यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है कि फर्स्ट पर्सनल जो डिटेल है वो, इसके अलावा पासवर्ड क्रिएशन है, एडिशनल डिटेल है और डिक्लेरेशन है। मैं आपको बता दूं कि जो पर्सनल डिटेल है जिसमें आपका आधार नंबर मांगा जाता है, आधार नंबर के अलावा जो आइडेंटिफिकेशन जो मार्क होते हैं वो आपको मांगा जाता है। याद रहे कि जो भी आप यहाँ पे आधार कार्ड डिटेल फिल करेंगे, जैसा कि आधार कार्ड में जो भी नंबर दिया हुआ है, मोबाइल नंबर जो लिंक्ड है, आपको यदि दिया हुआ है वही मोबाइल नंबर आपके पास होना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक वो मोबाइल नंबर नहीं होगा वो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आएगा नहीं, और या जो मोबाइल नंबर नहीं है आपके पास तो आप रजिस्ट्रेशन जो है प्रोसेस वो आगे फॉलो नहीं कर सकते हैं। तो इससे पहले है कि जो आपको यदि मैं मैंने एक वीडियो बनाया है उस पर भी कि जो आधार नंबर से मोबाइल नंबर जो लिंक्ड है वो कैसे जाने, आप मेरे प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो पर्सनल डिटेल है वो वहाँ पे आधार के कार्ड को आपने देख लिया, इसमें जैसे ही आधार कार्ड update करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डाल करके आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं, पासवर्ड जो आपका फर्स्ट टाइम जाएगा आपको। तो वो सारी जो प्रोसेस है वो आप जैसे ही फर्स्ट रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आप पासवर्ड चेंज हो जाएगा पासवर्ड के लिए, उसके बाद पासवर्ड क्रिएशन आ जाएगा जो ऑप्शन है सेकेंड, पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। तो एडिशनल डिटेल है यहाँ पे, जैसे कि आपकी नेशनलिटी, एड्रेस, एजुकेशन से डिटेल डिटेल मांगा जाता है। ये फिलअप होने के बाद आपको डिक्लेरेशन जो फॉर्म है लास्ट में I agree condition वाले जो है ऑप्शन पेज आती है वो क्लिक करके आप सबमिट कर सकते हैं। तो ये वीडियो था जो S S C C G L के लिए तैयारी कर रहे थे जो स्टूडेंट उनके लिए था। यदि कोई भी इशू आता है तो आप मेरे जो वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, ताकि जो कोई इशू आ रही है आपको फॉर्म फिलअप करने में तो आपको मैं हेल्प कर पाऊँगा कमेंट के थ्रू। ये रहा ऑनलाइन जो आप अप्लाई करने के लिए एस एस सी, ये S S C dot G O V dot in पर जा करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। भी बहुत ही ईजी है ये प्रोसेस अप्लाई करने के लिए। जो बाकी पोस्ट है मैंने वो डिस्कस कर लिया है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. Video देखने के लिए आपको धन्यवाद।